लास्ट एपिसोड में आप सबने देखा कि निशा की ज़िंदगी में तूफ़ान खत्म नहीं हो रहा था कि एक चील उस पर अटैक करता है, मगर महक उसे बचा लेती है। आखिर उस चील का निशा की ज़िंदगी में आने का क्या मकसद है? वहीं दूसरी ओर निशा कनिष्का से बात करती है तो उसे पता चलता है कि खनक और कशिश कनिष्का और करण की ही परछाई हैं। उधर कुंदन के मन में भी हज़ारों सवाल गूंज रहे थे, मगर क्या कुंदन जान पाएगा अपना राज? जानने के लिए देखिए आगे की कहानी। कुंदन नींद में चलता हुआ पहाड़ी के किनारे पर आ जाता है और जैसे ही मुड़कर देखता है, उसके पीछे निशा खड़ी होती है, जो नागिन के कपड़ों में होती है।
अरे निशा, तुम यहाँ?
बस कुंदन, अब तुम्हारा खेल खत्म। <laughs> और निशा गुस्से से कुंदन को पहाड़ी के नीचे धक्का दे देती है। कुंदन गिरते हुए ज़ोर से चिल्लाता है
नीलम!
और तभी कुंदन की आँख खुल जाती है और वो खुद को बिस्तर पर पाता है।
ये कैसा अजीब सा सपना था, और ये नीलम मेरा पीछा कब छोड़ेगी?
कुंदन कॉलेज के लिए तैयार होने लगता है। उधर निशा और महक भी कॉलेज के अंदर आ रही होती हैं। निशा की कोहनी पर चोट लगी देख महक पूछती है, अरे निशा, अब ये तूने कहाँ लगवा ली पागल? अरे कल शाम को मैं वो बाज़ार। निशा बोल ही रही थी, तभी एक बड़ी सुंदर गाड़ी ज़ोर से हॉर्न बजाते हुए निशा की ओर बढ़ती है, मगर महक निशा को धक्का दे देती है और गाड़ी आकर रुकती है। गाड़ी के अंदर से एक लंबा चौड़ा लड़का निकलता है, जिसे देख कॉलेज की लड़कियाँ पागल हो जाती हैं। ओह वाह, ये लड़का कितना हैंडसम है। तभी महक गुस्से से लड़के के पास जाती है। तुम पागल हो क्या? दिखाई नहीं देता। तभी निशा उठकर आती है और उस लड़के को देखती है। तुम तुमने फिर से मुझे टक्कर मारी?
अरे मैडम, आप ही हर बार मेरी गाड़ी के सामने क्यों आ जाती हैं? I am sorry, by the way, hi, I am Neel.
और नील और निशा हाथ मिलाते हैं। फिर नील महक से भी मिलता है।
Hello Mahak.
नील जैसे ही महक से हाथ मिलाता है, अपनी डरावनी आँख दिखाकर महक को डराता है।
तुम दोनों तो मेरी दोस्त भी बन गई, अब तो बड़ा मज़ा आएगा।
महक ये देख सहम जाती है, मगर नील सामान्य हो जाता है और सब अंदर जाने लगते हैं। निशा, मुझे ये लड़का कुछ ठीक नहीं लग रहा है। चुप कर तू तू तो हमेशा शक ही करती रहती है। और कुंदन भी पारस के साथ कॉलेज आ जाता है। पारस महक को देखकर मुस्कुराता है।
भैया, मुझे लगता है मुझे भी अब यहाँ एडमिशन ले ही लेना चाहिए।
तभी कुंदन निशा के पास बात करने जाता है, मगर नील बीच में आ जाता है।
निशा, मुझे कॉलेज नहीं दिखाओगी?
और वो निशा को वहाँ से ले जाता है। कुंदन को बहुत अजीब लगता है। तभी दूर खड़ी मयूरी ये सब देख रोने लग जाती है। कुंदन, मैंने तो बस तुमसे प्यार ही मांगा था ना, पर तुम तो अब मेरी तरफ़ देखते भी नहीं हो। पर मैं जानती हूँ मुझे अब क्या करना है। और नील, ये रहा हमारा क्लासरूम। अरे मगर इसमें इतना अंधेरा क्यों है? रुको मैं लाइट्स ऑन करती हूँ। निशा मुड़कर लाइट चलाने लगती है, मगर उसे बटन नहीं मिलता। तभी पीछे खड़े उस नील के दो बड़े बड़े चील के पंख निकल आते हैं और आँखें पीली हो जाती हैं।
यही सही मौका है, इस नागिन को मारकर खा जाता हूँ। वैसे भी मेरा काम तो इसे खत्म करना ही है तो खा ही जाऊँगा। कितनी स्वादिष्ट होगी ये। <laughs>
और नील अपने पंख फड़फड़ाने लगता है। पंखों की आवाज़ सुनकर निशा जैसे ही मुड़ने लगती है, अंधेरे में उसे चील के बड़े पंखों की परछाई नज़र आती है। ये देख निशा चिल्ला देती है। आ! वो यही है! ये सुन कुंदन भी कमरे में आ जाता है। कुंदन को आता देख नील फटाफट नॉर्मल हो जाता है। कुंदन के साथ महक और खनक भी कमरे में आ जाते हैं।
कौन है यहाँ पर? क्या हुआ निशा?
निशा कुंदन के सीने से चिपक जाती है। वो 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 चील, वो बहुत बड़ा था, वो अभी यही था महक।
<laughs> ये तुम क्या कह रही हो? एक चील।
<laughs> शाबाश निशा, एकदम सही एक्टिंग करी तुमने। वो कुंदन नाटक में एक चील विलेन होगा। अब मयूरी तो मोरनी बन नहीं रही, मगर आखिर ये चील बनेगा कौन? खनक बात संभाल लेती है, फिर खनक नील को देखती है। हे you tall boy, तुम बनोगे मेरे नाटक में चील। चलो अब प्रैक्टिस शुरू करो। मयूरी बाहर खड़ी होकर ये सब सुन रही थी। अगर मैं नाटक करूँगी तो मैं ही नागिन नीलम बनूँगी, मेरे कुंदन की नागिन। और सब लोग बाहर आकर ड्रामा रूम में जाने लगते हैं। वो कुंदन, मुझे वॉशरूम जाना है, मैं दो मिनट में आई। और निशा वॉशरूम में चली जाती है। निशा अपना मुँह धो रही थी कि उसे दरवाजे के अंदर से कुछ अजीब सी आवाज़ आती है। कौन है? और निशा दरवाज़ा खोलती है तो चौंक जाती है। सामने एक बहुत बड़ी मोरनी बैठी होती है। अरे, एक मोरनी यहाँ? देखो तो कितनी सुंदर मोरनी है। और निशा जैसे ही उसके सिर पर हाथ फेरने लगती है, मोरनी अपनी आंख से तेज रोशनी निकालकर निशा पर वार करती है, मगर निशा हट जाती है और पीछे लगा कांच टूट जाता है। कौन हो तुम? तभी मोरनी अपने पंख फैलाकर निशा के ऊपर कांटे फेंकती है, मगर निशा तुरंत गायब हो जाती है। मोरनी भी गायब हो जाती है और दोनों जंगल में जाकर खड़े हो निशा अपने नागिन के कपड़ों में आ जाती है, मगर आखिर ये मोरनी थी कौन? मैं तो तुम्हें जानती भी नहीं हूँ, फिर भी तुम मेरे पीछे क्यों पड़ी हो? बताओ किसने भेजा है तुझे?
तू मुझे नहीं जानती होगी, मगर मैं तुझे अच्छे से जानती हूँ नागिन।
निशा ये सुनकर चौंक जाती है। तुम्हें कैसे पता कि मैं नागिन हूँ?
मुझे सब पता है और मैं ये भी जानती हूँ कि तू मेरे प्यार को मुझसे छीनना चाहती है, पर मैं ऐसा होने नहीं दूँगी।
और मोरनी उछलकर निशा के ऊपर वार करती है। निशा भी विशाल काली नागिन में बदल जाती है। अच्छा तुझे लड़ना ही है तो अभी तुझे बताती हूँ। और निशा और मोरनी में लड़ाई होने लगती है। मोरनी निशा के ऊपर ढेर सारे कांटे और तीर छोड़ती है, मगर निशा हर वार से बच जाती है। तभी नागिन अपनी पूंछ से मोरनी को पूरी तरह जकड़ लेती है, जिससे उसे सांस आनी बंद हो जाती है और मोरनी मर जाती है। निशा ये देख बहुत खुश होती है। हाँ, आई बड़ी मुझसे लड़ने वाली, हो गई ना ढेर। और निशा मोरनी को छोड़कर जाने लगती है कि तभी वो देखती है कि मोरनी उसके सामने खड़ी होती है। निशा मुड़कर देखती है तो मोरनी तो ज़मीन पर मरी पड़ी थी। तो, तो, तो फिर ये कैसे हो सकता है?
<laughs> बेवकूफ़ नागिन।
और दोनों फिर से लड़ाई करते हैं। इस बार भी निशा मोरनी को मार देती है, मगर फिर से एक और मोरनी आ जाती है और एक एक कर वहाँ ढेर सारी मोरनी आ जाती है। मुझे लगता है ये कोई मायावी मोरनी है, मुझे भी अपनी माया का इस्तेमाल करना होगा। और नागिन अपना आकार बढ़ाकर अपने दस सिर निकाल लेती है। ये देख मोरनी डर जाती है। <laughs> क्यों? डर गई ना? रुक, अभी बताती हूँ तुझे। और नागिन अपनी बड़ी पूंछ और दस सिर से सारी मोरनियों को उठाकर फेंकने लगती है और उनमें से असली मोरनी ये देख डर के मारे वहाँ से भागने लगती है। रुक जा डरपोक, कहाँ जा रही है? तभी नागिन अपनी पूंछ से मोरनी पर जोरदार हमला करती है, जिससे उसके खून आने लगते हैं, मगर वो वहाँ से भागने लगती है। मगर जाते जाते निशा के हाथ में एक पंख लग जाता है। निशा नॉर्मल हो जाती है। आखिर ये सारे दुश्मन हैं कौन? और क्या इनकी दुश्मनी नीलम से है या निशा से? मुझे मेरे दोस्तों को ये बताना होगा। और निशा वापस कॉलेज पहुँचती है। सभी लोग वहाँ नाटक में लगे हुए थे कि तभी निशा भी वहाँ आती है और महक से बात करती है। मगर महक, आखिर ये लोग हैं कौन? और इन्हें मेरा राज कैसे पता चला कि मैं एक नागिन हूँ? चल खनक से बात करते हैं, वो ज़रूर कुछ जानती होगी। और निशा और महक जैसे ही मुड़ते हैं, देखते हैं उनके पीछे कुंदन खड़ा हुआ था।
कौन हो तुम?
क, क, कुंदन, क्या तुमने सब सुन लिया है?
कौन हो तुम? हाँ मैंने सब सुन लिया है और मैं तुम्हारा सच भी जान गया हूँ कि तुम एक नागिन हो।
महक और निशा एक दूसरे की ओर देखते हैं।
<laughs> तुम दोनों की शक्लें तो ऐसी हो गई जैसे तुम सच में नागिन हो और मैं कोई नाग। अरे बाबा, मैं मज़ाक कर रहा था बस।
तीनों हँसते हैं। निशा और महक खनक के पास जाकर उसे सारी बात बताते हैं और निशा खनक को वो मोरनी का पंख दे देती है। खनक जैसे ही पंख को देखती है, वो कांपने लगती है। क्या हुआ खनक? क्या हुआ? तुम घबरा क्यों रही हो?
कुछ नहीं, मुझे अभी जाना होगा और ये पंख मैं अपने साथ ले जा रही हूँ। पता नहीं इसे क्या हो गया। खनक बाहर जाती है और जादुई घेरा बनाकर नागलोक में कनिष्का से बात करने लगती है। महक भी दूर जाकर किसी को संदेश भेजकर बात करती है। आप चिंता मत करिए, अभी तक सब वैसा ही चल रहा है जैसा आपने कहा था। तुम जानती हो ना, निशा को कुछ भी नहीं होना चाहिए। हाँ मैं जानती हूँ, हमारा मकसद पूरा होने के लिए निशा का ज़िंदा रहना ज़रूरी है। बहुत जल्दी मंजिल हमारे करीब होगी। कनिष्का, निशा का सफ़र आसान नहीं है। ये देखो, मुझे उसने इस मोरनी का पंख दिया है। कनिष्का भी जैसे ही पंख देखती है, घबराने लगती है। ये ये पंख, ये कोई मामूली पंख नहीं है। इसका मतलब समझ रही हो ना खनक? हाँ कनिष्का, इसका मतलब इस बार निशा की लड़ाई कोई मामूली नहीं है। उसकी लड़ाई उन काली शक्तियों और काले जादू से है। आखिर कौन है निशा और कुंदन का दुश्मन और कौन है इनका दोस्त? जानने के लिए देखिए आगे के सभी एपिसोड्स। कहानी आगे भी जारी रहेगी। नागिन सीजन फाइव का असली मज़ा लेने के लिए हर एक एपिसोड देखें, केवल anim stories पर। Thanks for watching. कहानी जारी रहेगी। कैसा लगा आपको हमारा आज का एपिसोड? हमें लाइक और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएँ। आगे के एपिसोड देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल anim stories और हाँ, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाले सारे एपिसोड्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। New episodes only Anim stories पर।